Hey guys, welcome to cooking khabir. आज मैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके इजी तरीके से चावल की खीर बनाने जा रही हूँ, जिसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको ये चावल की खीर अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो इस वीडियो में मैं आपको एक लीटर दूध के अकॉर्डिंग सारे इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी बता रही हूँ। अगर आप जो है दूध की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा करना, उसके अकॉर्डिंग इंग्रेडिएंट्स की भी क्वांटिटी को आप कम या ज़्यादा कर लेना, ठीक है। तो चावल की खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप से थोड़ा सा कम रेगुलर यूज़ होने वाला चावल लिया है। इसको बहुत ही अच्छे से वॉश करेंगे और खीर की tasty खुशबू और टेस्ट के लिए मैंने इसमें इलायची डाला है। इलायची को आपने खोल के इसमें डालना है और आधे कप पानी में इसको पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रखना है, ठीक है। पंद्रह मिनट के अंदर ये चावल अच्छे से फूल जाएगा, तब हमने इसको मिक्सिंग जार में ट्रांसफ़र करना है और जितने पानी में हमने इसको भिगोया हुआ था उतना ही पानी हमको यूज़ करना है इन चावलों को पीसने के लिए। और बहुत ही tasty kheer बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पेड़े का इस्तेमाल किया हुआ है। ये रेडीमेड पेड़ा है, इसको भी तोड़कर हमने मिक्सिंग जार में डालना है और इन सारी चीज़ों को फाइन पेस्ट बना लेना है, देखिए इस तरीके से। और पेड़े के जगह आप यहाँ पर खोए की बर्फ़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सिर्फ खोए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और अब इस पेस्ट के अंदर हमने डालना है वन फोर्थ कप गरी का बुरादा और वन थर्ड कप है मिल्क पाउडर, ठीक है। इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। इससे क्या होगा कि हमारी खीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगी। अब हमने एक लीटर दूध को बॉईल करना है। जब दूध में बॉयल आ जाएगी तब आपने फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देना है और इस पेस्ट को डालना है और दूध को चलाते रहना है, ठीक है, इस टाइम पे। और अब आपने कंटिन्यू दूध को चलाना है। इससे क्या होगा कि जो हमने अभी ये चावल का पेस्ट डाला है ना, वो गुठली नहीं बनेगी। अगर हम इसको नीचे से अच्छे से नहीं चलाएंगे इस टाइम पे तो यहाँ पर चावल की गुठलियाँ बन जाएगी और खीर अच्छे से नहीं बनेगी, ठीक है। तो आपने बस इस बात का ध्यान देना है कि आपको खीर जो है वो चलाते हुए ही पकाना है। और अब चाहें आप तो इसको मीडियम फ्लेम पे कर सकते हैं या फिर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर रख कर ही इस खीर को पकाएं। ओके, तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि इस खीर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल लिक्विड ही है ना, तो अब आपने इसको तब तक पकाना है जब इस खीर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से थोड़ी गाढ़ी नहीं हो जाएगी तब तक, ठीक है। जब ये खीर थोड़ी गाढ़ी हो जाए तब आपने इसके अंदर डालना है एक कप चीनी, वो भी पूरा भर के नहीं यूज़ किया, जितना चावल लिया हुआ है उतना ही हमने चीनी इसके अंदर डालना है, ठीक है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसको भी चलाते हुए हमने बहुत ही अच्छे से पाँच मिनट के लिए और पकाना है, जब तक कि चीनी बिल्कुल इसमें डिज़ोल्व नहीं हो जाएगी तब तक, ठीक है। बहुत ज़्यादा खीर को नहीं पकाना है क्योंकि जब ये खीर ठंडी होगी ना तब ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी।
बस फिर जब खीर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी तब आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। और अब आप चाहें तो खीर को गरम-गरम सर्व कर सकते हैं या फिर इसको थोड़ा ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। अभी जो ये कंसिस्टेंसी है ये गरम खीर की है, जब ये थोड़ा ठंडी हो जाएगी ना तब ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। बस फिर उसके बाद हमने इसके ऊपर ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश करना है और सर्व कर देना है। लीजिए, बहुत ही tasty चावल की खीर बन के तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी ये वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें।